एलो फ्रेंड्स राधे राधे जैसरी कृष्णा फ्रेंड्स से देखे आज हम जो ड्रेस बनाएंगे उसको हम टू कलर से बनाएंगे एक ब्लैक कलर है और एक है से ग्रीन यह देखिए आप कोई भी अपने पसंद से टू कलर ले सकते हैं यह कलर भी अगर लें तो यह और उससे हम ड्रेस को बनाना शुरू करते हैं अगर आपको इसमें क्रोश्या वर्क नहीं करना तो आप ब्लैक कलर से बनाए शुरुआत करें अगर आपको क्रोश्या वर्क नहीं करना लेकिन हम आपर इसमें आउटलाइन जो देंगे वह ब्लैक कलर से क्रोश्या से देंगे तो इसलिए हम याप पर ग्रीन कलर से इसमें फंदे डालेंगे लेकिन अगर आप क्रोश्या से आउट लाइन इसमें नहीं देना चाहते तो जो क्रोश्या से आउट लाइन देंगे वो बिल्कुल अप्सनल है लेकिन उससे थोड़ा सा अच्छा बहुती प्यारा सा इसका ब्लैक के तो आप चार सलाईय ब्लैक कलर से फंदे डालकर उन से बना लीजिए बाकी नीचे सारा ग्रीन से बनेगा लेकिन जब हम आउट लाइन देंगे क्रोश्या से तो फिर हम फंदे डालेंगे यहां पर ग्रीन कलर से तो इस तरह से हमें इसको शुरू करना है और यह 10 नंबर की हमने आपर सलाई ली है और 20 फंदे इसमें 20 फंदे इसमें हमने डाल लिए हैं तो 20 फंदे डालने के बाद देखे किस तरह से इसको हम शुरू करेंगे तो चलिए इसको बनाना शुरू कर लेते हैं 20 फंदे हैं 20 फंदे और 10 नंबर की सलाई ली है तो अब हम इसक बनाएंगे यहां से इसको हम इस तरह से फंदा थोड़ा सा लूज कर लेते हैं और इस तरह से इसको शुरू करते नेक का बोर्डर बनाएंगे सबसे पहले और यहां पर हम चार सलाइयां बनाएंगी जो दोनों साइड से उल्टी-उल्टी होगी इस तरह से, अगर आप इसको ब्लैक कलर से बनाते हैं, इसमें फंदे डालते हैं, तो चार ही सलाई आपको ब्लैक कलर से बनानी हैं, उसके बार नीचे से ग्रीन से बना लीजिए, पांच भी सलाई में आप कलर चेंज करके ग्रीन से बना सकते हैं, चोथी सलाई में भी कलर चे से बनाएंगे अब इसकी दूसरी सलाई बना लेते हैं लास्ट वाला फंदा देखिए हमने सीधा बनाया है अब दूसरी सलाई बना लेते हैं इसको भी उल्टाई बनाएंगे और लास्ट वाला फंदा दोनों साइड से हमें सीधा बनाना है तो इस तरह से देखिए चार सलाईया बना लेते हैं हम दूसरी बनाने यहां पर लग रहे हैं तो इस तरह से चार सलाईया बनाने के बाद फिर आपको दिखाते हैं यह देखिए चार सलाईया इसके हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है अब इसके पांचवी सलाई बनाएंगे तो यहाँ पेर कलारश शंग्रों का हो जाएगा इस तरह से आप इसको बना लिए एक फंद ऐसे उतार लिया और दो क्लазд एक उल्टे ते इन फंदे ऊगाई के बोड़र गें फिर धाग अपनी साइड फंदा सीधा इस तरह से हर फंदे पर हमें जाली डाल लेनी है धाग अपनी साइड करके हम जब फंदा बुनेंगे तो जाली यहाँ पर डल जाएगी यह देखिए धाग अपनी साइड फंदा सीधा इस तरह से जाली डालते हुए इसके हम पांच भी सलाई कंप्लीट करेंगे धाग अपनी साइड लाएंगे देखिए तीन फंदे हमारे पास बच गए दो फंदे तो यहाँ पर उल्टे बना लेंगे और लास्ट वाला फंदा बनाएंगे सीधा इस तरह से इसके हमने पांच भी सलाई कंप्लीट कर ली है अब चटी सलाई बना लेते हैं यह फंदा ऐसे उतारेंगे और पूरी सलाई इसकी उल्टी बना लेंगे यह देखिए पूरी सलाई उल्टी बना कर इसकी कंप्लीट कर लेते हैं चटी सलाई है और उल्टी साइड है अब देखिए सीधी साइड पर आ गए और इसकी हम सेवंत रो बनाएंगे सीधी साइड से सात्वी सलाई यह फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाई इसकी उल्टी बना ल यह साथवी और आठवी दो सलाईयां हम इसी तरह से उल्टी बनाएंगे अभी तो हम इसके सीधी साइड पर हैं और फिर इसके उल्टी साइड से आठवी सलाई बनाएंगे उल्टी तो इस दो सलाईयां बनाने के बाद फिर आपको हम दिखाते अब देखे सीधी साइड पर ह हो थे तो फिर इसमें फंदे बढ़ाएंगे एक फंद एसे उतार लेंगे और दो फंदे उल्टे तीन फंदे उगए धागा पीछे करेंगे अब हम यहां पर 40 से फंदे नहीं बढ़ाएंगे देखे जो चोथा फंदा इसको हम एक का दो बनाएंगे इस तरह से सीधा बुनते हुए एक बार बुन लिया और इसी फंदे को इस तरह से दूसरी बार बुन लेंगे तो एक फंदे के दो फंदे हो गए, फिर एक फंदा इस तरह से बुनेंगे, और फिर यहां पर एक फंदे के दो फंदे बना लेंगे, फिर एक फंदा, फिर एक फंदे के दो फंदे, एक फंदा में बीच में छोड़ लेना है, और फिर फंदे को डबल बनाना है, फिर एक बी यह देखे इस तरह से पूरी सलाय हम बना लेते हैं नाइं तरो और सीधी साइड से इस तरह से फंदे बढाएंगे पिर एक पर फंदे बढाएंगे फिर छोडेंगे छोडेंगे फिर एक पर बढ़ाएंगे हर तीक हर तीसरे संदे को में दबल बनाउना है किए है कि एक बुन लिया फिर हमने अगले पर एक तो बनाया फिर एक मन लिया फिर एक कर दो बनाया अस यहां सेभी साइड से-सको बनाएंगे फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सल्हा это usill बना लेते हैं इसको बना लएंगे और यहां से इसको बनाएंगे बनां पूर बूरे मत इसको बना लेंगे yeah यह 11 सलाई है इसको हम उल्टा बनाएंगे और 12 सलाई उल्टी साइड से उल्टी तो ये 2 सलाई बना लेते हैं ये देख़िए 12 सलाई हैं इसके हमने बना कर कंप्लीट कर ली है इव्यदी eyebrows है अब इसका से … तर्टीन नंबर की सलाई यह फंदा ऐसे उतारेंगे और दो फंदे उल्टे बुन लेंगे इस तरह से धागा पीछे करेंगे तीन फंदे तो बोडर के हो गए एक फंदा सीधा से बुन लेंगे तोटल हमने आपर चार फंदे बुन लिए इसके बाद इस फंदे को एक का दो बना लेंगे, एक बार बुना और इसी फंदे को दूसरी बार बुन लेंगे, तो एक के दो हो गए, फिर यहां पर हम दो फंदे बुनेंगे, एक, दो पहले हमने यहां पर एक फंदा रखा था बीच में, जिस पर फंदे नहीं बढ़ाएती हम देखें, दो रखेंगे यहां पर दो हो गए और तीसरे फंदे को देखिए इसका एक का दो बनाएंगे फिर दो फंदे हम ऐसे उतारें बुन लेंगे एक दो और फिर दो फंदों के बाद इस फंदे पर फंदा बढ़ा लेंगे फिर से दो फंदे एक दो फिर फंदे पर फंदा बढ़ाएंगे फिर दो फंदे बुनेंगे एक दो और फिर इस फंदे को देखिए एक का दो बना लेंगे एक, दो और फिर एक का दो बनाएंगे इस तरह से इसके थर्टीन रो बनाकर कम्प्लीट कर लेते हैं और फोर्टीन सलाई उल्टी साइड से उल्टी बनाएंगे थर्टीन और फोर्टीन इस तरह से तेरवी और चोद्वी सलाई बना लेते हैं तेरवी सलाई में सीधी साइड से फंदे बढ़ाएंगे दो फंदों के बाद फिर फंदा बढ़ाएंगे फिर दो फंदे ऐसे हुनेंगे फिर फंदा बढ़ाएंगे उसके बाद उल्टी साइड से इसके उल्टी सलाई बना लेंगे तई दो सलाई कि यह बना लेते हैं यह द्यक्ति को देखें इसकी सववाइंच है दोनों और बना लेते हैंतों साइच से उल्टी उल्टी फंदे मारे पर पास इस में 62 है 62 फंदे हो गए हैं काफी है और फंदा तो नहीं बढ़ाएंगे यहीं से इसको देखिए इस तरह से बनाएंगे दो सलाइयां इसकी उल्टी उल्टी बना लेते हैं 15 और 16 रो चोदर सलाईया इसकी हमने बना ली है पंदरवी और सोलवी दो सलाईया और बना लेते हैं दोनु साइट से उल्टी उल्टी हमारी यहाँ पर देखें लेंद भी काफी हो जाएगी फिफ्टीन और सिक्स्टीन दो रो बनाने लेंगे और फंदे हम और नहीं बढ़ाएंगे टोटल फंदे हमारे पास इसमें 62 हैं 62 हैं काफी हो गए हैं तो यह दो सलाईया बनाने के बाद फिर आपको हम दिखाते हैं यह देखें इसकी हमने 16 लाईयां बना ली है इसकी एक बार लेंद फिर आपको हम दिखाते है इसको अच्छे से इस तरह से खोल लेते हैं यह दिखे डेड़ इंची हो गया है अब इसकी हम यहां से बाजू और बैक फ्रेंट के फंदे अलग करेंगे तोटल फंदे हमारे पास इसमें 62 है तो इनको हम अलग कर लेते हैं एक फंदा ऐसे उतारेंगे दो तीन धागा पीछे करेंगे एक फंदा तो हमने ऐसे उतार लिया दो फंदे उल्टे बुन लिए तोटल हमारे पास तीन फंदे हो गए चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो नो फंदे हमने देखे यहाँ पर फ्रेंट साइड के बुन लिए है देखे नो फंदे बनाने के बाद हम इस तरह से यहाँ पर इसको मार्क कर लेंगे यह फ्रेंट साइड के फंदे है ताकि हमें फंदे बार बार काउंट न करना पड़े तो अब देखिए यहाँ पर हम बाजू के फंदे बना लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे तेरे फंदे हमने आपर बाजू के बना लिए, अब यहीं से हम वापिस हो जाएंगे तेरे फंदे बनाने के बाद यह फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे यह बाजू की इसके दूसरी सलाई है, इसको इस तरह से उल्टा बना लेते हैं हम यह से निकाल देंगे और देखे तीसरी सलाई बना लेते हैं अब इसको हम सीधा-सीधा बनाएंगे फंदा ऐसे उतार लेंगे और पूरी सलाई इसके सीधी बना लेंगे सीधी साइड है और तीसरी सलाई है अब उल्टी साइड से इसकी चोथी सलाई बनाएंगे फंदै से उतार लेंगे और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे यह देखे चोथी सलाई इसकी हमने बनाकर कंप्लीट कर ली है अब पांचवी सलाई बनाएंगे फंदै से उतारेंगे और पूरी सलाई सीधी बना लेंगे पांचवी सलाई होगी सीधी साइड से तो पूरी सलाई बना लेते हैं यह देखिए अब इसकी चटी सलाई बनाएंगे उल्टी साइड से उल्टी चटी सलाई है इसको हम बना लेते हैं देखिए अब इसके हम साथवी सलाई बना लेते हैं फंदय से उतारेंगे और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे साथवी सलाई है सीधी साइड से इसको हम इस तरह से उल्टा बना लेते हैं अब इसके हम आठवी सलाई बनाएंगे यह फंदय से उतारेंगे और पूरी सलाई उल्टी बना लेंगे अब देखे सीधी साइड से इसके नाइंतरों बनाएंगे नोवी सलाई और यहां से फंद इसके बंद कर देंगे दो फंदों का एक फंदा फिर यह फंदा वापिस लेंगे फिर दो का एक फिर फंदा वापिस फिर दो का एक फिर फंदा वापिस फिर दो का एक इस तरह से इसके हम नाइम त्रो बनाकर कम्प्लीट कर लेते हैं सीधी साइड से इस तरह से एक बाजू बन गई है इसकी लेंट आपको दिखाते हैं कि कितनी इसकी लेंट हो गई है यह देखिए पूरे 1,5 इंच है अगर आपको इससे थोड़ा बहुत कम या ज्यादा इसमें कुछ भी करना है ज्यादा करना है तो दो सलाइया इसमें उल्टी उल्टी और बना लीजिए लास्ट में और कम करनी है तो यहां से इसकी दो सलाइया क कर सकते हैं प्रोपर 1,5 इंच यह तैया है अब इसका यहां से धागा कट कर देंगे थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेंगे जो यहां से बाद में बाजू सिलेंगे तो इसकी सिलाई के काम आ जाएगा यह देखिए एक बाजू तो हमने बना ली है इसकी दूसरी बाजू बना ल इस तरह से दो फंदेतों हम देखिए डबल दागे से बुन लेंगे दो बुनने चाहिए एक बुन लें इससे दागा हमारे आपर अच्छे से इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा खुलने कभी डर नहीं रहेगा और इसके बाद जो दागा बचेगा देखिए इस तरह से इसको इस दागे के साथ लपेट देंगे यह देखिए तो हमने आपर इसको कनेक्ट कर लिया है दागे को अब यह सारे फंदे बुन लेते हैं जितने के फंदे हमारे पास लास्ट के बस हमें नो फंदे छोड़ने हैं फ्रेंट साइड के सीधा सीधा इसको हम बनाएंगे अब कि देखे पूरी सलाई हमने यहां तक बनाकर इसकी कंप्लेट कर ली है तीन तीन छे साथ आठ और यह नो नो फंदे हमने यहां तक बुन लिए अब यहां इसे वापिस हो जाएंगे देखिए इनको हमने छोड़ लिया नो फंदों को अब यहां सेमें तेरा फंदे बुनने हैं बाजू की एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे 13 फंदे हमने बाजू के बुन लिए, अब हमारे पास 18 फंदे रह गए बैक साइड के, यह फंदे हैं 18 देखें, काउंट करके बताते हैं, दो दो फंदे हम काउंट करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, तो 18 फंदे बैक साइड के हो गए, अब यह यह वापिस हो जाएंगे, यह फंद ऐसे उतारेंगे, और यह बाजू के फंदे बुन लेंगे, जैसे हमने एक बाजू बनाई हैं, सेम इसी तरह से इसकी हम दूसरी बाजू बना लेते हैं, फिर आपको दिखाएंगे, देखें, दोनों बाजू हमने इसकी बना ली है, दागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे लास्ट वाले, और एक फंदा सीधा, तो इस तरह से देखें, बाजू हमने इसकी अलग कर दी है, अब उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई हम बना लेते हैं, यह फंदा ऐसे उतार लेंगे, और उल्टी साइड से भी इसमें हम दो फंदे कम करेंगे, देखिए, यहां से एक फंदा यह है, और एक यह दो फंदों का एक फंदा हम बना देंगे, और एक फंदा दूसरी साइड कम करेंगे इसमें, यह देखिए, यहां तक इसको हमने बना लिया, अब यहां भी हम दो फंदों का एक फंदा बना लिए, दो फंदों का एक हो गया, दो फंदे हमने यहां पर कम कर लिये, धागा पीछे करेंगे फंदा सीधा ये देखे इस तरह से बाजु हमने इसकी बना कर कम्प्लेट कर ली है अब हम इसको नीचे से बनाएंगे तो देखे किस तरह से बनाना है ये फंदा ऐसे उतारेंगे और दो फंदे उल्टे बना लेंगे धागापीछिए करेंगे नो फंदे थे फ्रंट सायड के चार तो अमने भुन ले पांच छे साथ गंटे मैं भुन ले अब जो एक ये वाला दो के ये था और इक ये वाला देखे साथ फंदे बुनने के बाद अब यहां पर हम दो फंदे बढ़ाएंगे देखे साथ फंदे बुन लिए अब दो फंदे यह बढ़ाएंगे एक ये वाला और एक ये वाला तो इनको हम इस तरह से एक का दो बनाएंगे, एक बार बुन लिया और इसी फंदे को दूसरी बार, फिर अगले फंदे को एक बार बुना और इसी फंदे को हमने दूसरी बार बुना, साथ फंदे बुनने के बाद हमने दो फंदो पर फंदे बढ़ाए हैं, फिर यह बैक अब इसी तरह से दो फंदे हमें इसमें दूसरी साइड बढ़ाने हैं कि यहां तक इसको हमने बना लिया है अब दो फंदे हम यहां पर बढ़ाएंगे एक यह वाला और एक यह वाला इन दो को बढ़ाकर लास्ट में हमारे पास तीन tooth six साथ फंदे बचते हैं तो इन दो पर अभी हम सब जiter बढ़ा लेंगे एक बार भून लिया और इसी फंदे को दूसरी बार फिर फंदा एक बार बुना और इसी फंदे को दूसरी बार इस तरह से दिखिसकों बना लेते हैं, धाग अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे धागा पीछे करेंगे, लास्ट वाला फंद सीधा बना लेंगे, अब उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बना लेते हैं, यह पूरी सलाई बना कर लेते हैं, उल्टी साइड से यह देखिए, इसकी हमने उल्टी साइड से उल्टी सलाई बना लेते हैं, सीधी साइड में इसमें हमने यहाँ पर दो फंदे बढ़ाये थे दो फंदे हमने यहाँ पर इसके बाद उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बना ली है अब फिर से इसमें हम फंदे बढ़ा लेंगे एक फंदा ऐसी उतार लिया दो तीन तीन फंदे हो गए धागा पीछे करेंगे देखें तीन फंदे आपर बुन ले अब एक फंदा यह है इसको हम सीधा बुन लेंगे इस तरह से इसके बातव जे फंदा यह है तीन फंदे पूले चोथ'! हमें यह का इक का इकर फ नहीं हो गया फिर देखें हो पर हम एक दो तीन फंदे बुन लेंगे और चोथे फंदे को हम एक का दो बना लेंगे तीन फंदे बुन लिए चोथे फंदे को एक का दो बनाएंगे फिर तीन फंदे बुनेंगे एक दो तीन और फिर देखे जो चोथा फंदा इसको हम एक का दो बना लेंगे एक बार बुन लिया और इसी फंदे को दूसरी बार बुन लेंगे फिर तीन फंदे एक दो तीन और फिर देखें चोथा फंदा एक का दो बना लेंगे एक बार बुन लिया और इसी फंदे को दूसरी बार बुन लेंगे इस तरह से हम यहाँ पर फंदे बढ़ा लेते हैं तीन फंदे हो गए और जो चोटा फंदा है इसको एक का दो बनाएंगे इसको बना लेते हैं इसके बाद उल्टी साइड से इसके उल्टी सलाई बनाएंगे ये देखे फंदे बढ़ाने के बाद हमने उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बना ली अब इसकी हम दो सलाईया बना लेते हैं फंदा ऐसे उतारेंगे और दो फंदे उल्टे तीन फंदे हो गए अब सीधी साइड से सीधी और उल्टी साइड से उल्टी इसकी हम दो सलाईयां बना लेते हैं और ये दो सलाईयां बनाने के बाद फिर से इसमें हम फंदे बढ़ा देंगे ये देखे सेधी साइड पर आ गए हैं और फिर से इसमें हम फंदे बढ़ा लेंगे ये फंदा ऐसे उतारेंगे और दो फंदे यहाँ पर उल्टे ये तो बोडर के फंदे हो गए धागा पीछे करेंगे तीन फंदे हमने बुन लिए चार पांच छे छे फंदे बुन लिए अब जो इस सातवा फंदा है इसको हम एक का दो बनाएंगे एक बार बुन लिया और इ फिर छे फंदे बुन लिए और जो इस सातवा फंदा है इसको में एक का दो बनाएंगे एक का दो गया फिर छे फंदे बुनेंगे एक दो तीन चार पांच छे और फिर एक का दो बना लिएंगे फिर छे फंदे एक दो तीन चार पांच छे और फिर एक का दो बना लिएंग और फिर एक का 2 बना घे इस तरह से इसमें फंदे बढ़ा लेते हैं और इसके बाद उल्टी साइड से इसकी उल्टी सलाई बनाएगे ये दो सलाई बना लेते हैं फिर आपको हम दिखाएंगे कि देखे इसको हमने पना लिया है अब हमारे पास 15 같 ऐसमें 22 50 या 48 इतने पंदे इसमें 48 पंदे तक इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो हमारे पास टोटल 52 पंदे फंदे हैं अब इसकी हम 4 सलाईयां बनाएंगे दोनों साईट से उल्टी-उल्टी सीधी साईट से इल्टी और उल्टी साइट से भी उल्टी तो ये चार सलाई हैं हम इसकी बना लेते हैं बनाने के बाद फिर आपको इसको दिखाते हैं कि यह देखे चार सलाई इसके हमने बनाकर कंप्लेट कर ली है यह दो लाइने आ गई है सीधी साइड से अब पांच वी सलाई में इसको हम घटा देंगे सीधी साइड से उल्टा बनाते हुए कि दो फंदों का एक यह फिर फंदा वापिस लेंगे फिर दो का एक फिर फंदा वापिस फिर दो का एक इस तरह से हम यह बंद कर देते हैं इसके सारे फंदे देखे इस तरह से इसको बंद करने के बाद फिर आपकों दिखाते हैं यह देखे फंदे हमने इसके घटा दिये हैं और इस तरीके से इसके कुछ लुक नजर आएगी यह देखिए अब यहां से इसमें आउटलाइन बनाएंगे ब्लैक कलर से अगर आपको क्रोशय से इसमें आउटलाइन नहीं बनानी है तो आप यहां पर सलाईयों से इसमें फ्रिल बना सकते हैं हमने काफी ड्रेस में डाली हुई है ति देखें यहां से इस तरह से धागा लगाएंगे एक क्रोस्या हुक डाला और इस पर हम देखें धागे पर इस तरह से गुमाएंगे इसको एक नोट लगा देंगे यहां पर नोट लगा दी और यहां से हम यह निकालेंगे और इसके ब डेनी है नीचे नीचे उसी सिर्फ आउटलाइन हमें देनी है अब ये धागा इसके साथ दबा लेंगे कँए यह देखिए एक डबल क्रोशिह और इसी के साथ ये suitable क्रोशिया कर फिर यहां पर ये देखिए ये बीच में एक फंदा छोड़ देंगे यहाँ पर हुक डालेंगे इस तरह से एक डबल क्रोसिया और इसी के साथ सेम जगे ही हम दूसरा डबल क्रोसिया बनाएंगे फिर देखें यहाँ पर यह फंदा छोड़ेंगे यहाँ पर हुक डालेंगे एक डबल क्रोसिया और इसी के साथ ये दूसरा डबल क्रोसिया फिर यहां पर हुक डालेंगे देखिए एक डबल क्रोसिया और इसी के साथ ये दूसरा डबल क्रोसिया इस तरह से हम इसकी आउटलाइन बना लेते हैं यह देखें यहां पर इसके हमने आउटलाइन कंप्लीट कर ली है यह देख सकते हैं इस तरह से पुभूती सुंदर सी आउटलाइन बनकर आई है यह देखें अब इसकी नेक पर आउटलाइन बनाएंगे यहां तो हमने बना ली अब यहां पर बनाएंगे यह देखें यहां स दागे लगाएंगे सबसे पहले हम दागे में इस तरह से इसको इस तरह से गुमाएंगे नोट लगा लेंगे यहां पर नोट लगा ली और इसको यहां से निकाल देंगे एक दो तीन तीन चेन बना लिए दागा में इस तरह से दबा लेंगे अब यहां पर हम हर फंदे से एक कि यहां पर आउट लाइन इसकी बना लेते हैं कि इसको बना कर हम कम्प्लीट कर लेते हैं इस तरह से यह देखे इसकी आउट लाइन हमने बना ली है अब जो यह धागा देखे हमने काटा है इसको यहां पर सेट कर देंगे अंदर की साइड इस तरह से नोट लगा देंगे क्रोशिया से ही और यहां पर इसको देखे एड़स्ट कर देंगे तो यह देख सकते हैं कोट तो हमने बना लिया है बिल्कुल तयार हो गया है देखे इसकी बैक साइड है अब इसकी हम बनाएंगे मैचिंग पैंट पैंट बनाने के लिए देखे हमने यहां पर फंदे डाल लिए हैं 42 फंदे हैं और इसकी हमने देखिए चार सलाइया तो बनाई है दोनों साइड से उल्टी उल्टी बोडर की उपर चार सलाइया यह वगई इसके बाद हमने नीचे से इसको प्लेन बुना यह तो इसकी हम लेंट आपको दिखाते हैं यह देखे पूरे डेढ़ इंच है डेढ़ इंच से एक पॉइंट कम है जो काफी है अब इसको यहां से हम टू पार्ट में डिवाइड कर लेंगे पूरा डेढ़ इंच भी इसको ना बनाए दो सलाइया आप कम ही रख ले अब देखे फोटी टू फंदे है तो एक पार्ट में हमारे इसके 21 फंदे आएंगे 21 इसमी 21 इसमी फिर फंदा वापिस लिया और फिर दो का एक बना लिया तो एक यह देखे दो फंदे तो हमने यहां पर कम कर लिए अब 21 फंदो में से दो कम हो गए 19 फंदे इसके भुन लेंगे दो फंदे हो गए तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सत्रे, अठारे, उननीस फंदे हमने आपर बुन लिया देखे यही से हम वापिस हो जाएंगे और दो फंदे इस साइड से कम करेंगे दो का एक किया फिर यह फंदा वापिस लेंगे फिर दो का एक किया अब हमारे पास इसमें 17 फंदे बच गया एक तो ही हो गया दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, तेरे, चोदे, पंदरे, सोले, सत्रे अब देखिए, यहां से इसमें हम एक फंदा फिर से कम करेंगे, दो फंदो का एक किया, और तीसरी सलाई बनाएंगे, फंदे डिवाइड करने के बाद सीधी साइड से, एक फंदा हो गया, दो, यह फंदे हम बुन लेंगे, जितने भी हमारे पास इसमें सीधे फंदे हैं, और एक फंदा इसमें दूसरी साइड से कम करेंगे, यह देखिए इस तरह से, यह देखिए, और फिर यहां पर एक फंदा कम करेंगे, तो देखिए हमने यहां पर फंदे कम कर लिए हैं, फिर यह फंदा ऐसे उतारेंगे, और इसकी चोथी सलाई हम उल्टी साइड से 40 साइट से इसको हम उल्टा बना लेते हैं, देखे चार सलाई हैं, इसके हमने बना ली है, अगर आपको ये पजामी, ये पैंट, पांच नमबर के लिए बनानी है, तो बिल्कुल आप सेम तरीके से बनाएं, लेकिन अगर इसको आप 4 के लिए बना रहे हैं, तो इसमें आप 2 फंदे या 4 फंदे भी कम कर सकते हैं, 38 फंदे भी डाल सकते हैं, 40 फंदे इसमें डाल लीजिए, इसमें आप 2 या 4 फंदे कम कर लीजिए, जैसे आपकी वूल हो, इसके अकोडिंग, इसमें आप 4 फंदे या 2 फंदे कम कर लीजिए, या आप इसको 11 नमबर की सलाई से बना लीजिए तो इस तरह से देख लिए देखिए हमने इसकी चार सलाई बनाई है और इसका मेजरमेंट आपको उने बता दिया है आप 11 नंबर की सलाई से इसको चाहे बना लीजिए चाहे आप इसमें घुकें चाहारहे वह थोड़ी समय तो 4 फंदे या फिर दो फंदे में कम कर लें में जब यहां से में ऐसे फंदे डालें देख फिर से हम इसमें ऐस्में में इसमें मंडा करेंगे एक जचाहां पांच सालाइद ना लेंगे देखे लास्ट में एक फंदा यहां पर भी कम करेंगे दो, चार, छे, आठ, दस, बार, तेरे तेरे फंदे इसमें हैं तोर फंदा हम इसमें नहीं घटाएंगे इसके बाद उल्टी साइड से इसमें हम कलर चेंज कर देंगे ब्लेक कलर इसमें हम उल्टी साइड से लगा लेंगे पांच सलाई इसमें हम बना चुके हैं इस तरह से यहां पर छटी सलाई में हम कलर चेंज कर लेंगे इस तरह से धागा हम इसके साथ दबा देंगे आप नोट भी लगा सकते हो लेकिन नोट लगाने से किनारी पर देखे दिखाए देते हैं इस तरह से दबाए तो काफी अच्छी फिनीशिंग आती है छे सलाईय कंप्लीट हो गई है अब इसकी साथ भी सलाई बनाएंगे और इसको हम उल्टा बना लेंगे सीधी साइड से यह देखे साथवी सलाई में उल्टा बना लिया अब आठवी सलाई में सारे फंदेश के बंद कर देंगे दो फंदों का एक्किया उल्टी साइड से सीधा बंद करना है फिर फंदा वापिस लिया फिर दो का एक फिर फंदा वापिस दो का एक इस तरह से सारे फंदेश के बंद कर देंगे यह देखिए इस तरह से एक पैर वाला पार्ट इसका हमने बनाकर कंप्लीट कर लिया इसकी लेंट एक बार आपको हम चेक करा देते हैं अगर चार के लिए आपको दो सलाई कम करनी है तो आप इसमें बेसक दो सलाई कम कर सकते हैं तो जैसे हमने यह पार्ट बनाया से हम इसी तरह से यहाँ पर बना लेते हैं फिर आपको दिखाती है यह देखें पैंट हमने त्यार कर लिए है इसको इस तरह से सील देंगे जो उलटा वाला पार्ट है नहीं डालने हैं लूज से ही डाले और दिखे फंदे डालने के बाद हमने इसके एक दो तीन चार पांच छे साथ साथ लाई ने आ गई यानि 14 लाई हमने बना ली है अब यह दागा कट कर लिया है और यह फंदे हम इस दागे के उपर इस तरह से उतार लेंगे यहाँ पर इनको हम उतार लेते हैं और इसको सील लेंगे फिर देखे पैंट हमने सील कर तयार कर दी है और यह कैप भी हमने सील ली है अब इस कैप की आउटलाइन हम यहाँ पर बना देते हैं अगर आपको आउटलाइन नहीं बनानी है तो आप जब फंदे डाले या इसकी द तो हमने इसको ग्रीन कलर से ही बनाया है देखिए यहां पर हमने तीन चेन बना लिए और सेम जग है एक डबल क्रोसिया बनाएंगे तो यहां पर हमारे दू डबल क्रोसिया हो गए एक साथ इसके बाद हर एक फंदे में हमें एक एक डबल क्रोसिया बना लेना है इस फंदे को दागे को यहां पर दबा लेंगे इस तरह से देखे पूरी हम इसकी आउटलाइन बना लेते हैं और जैसे हमने जहां पर दागे को कनेक्ट किया एक थिरी की चेन बनाई और एक डबल करूस या और बनाया उसके साथ तो यह दो डबल करूस या काउंट होंगे एक फंदे पर तो यहां भी हम देखे जब इसके यहां पर आ जाएंगे यहां पर एक साइड का हमने बना लिया है जिसकी सीध में आ गए यहां पर तो यहां पर हम एक फंदे में दो डबल करूस या बना लेंगे एक साथ दो जगे हो गए एक भीक करना है जब हमने दागर लगाया और एक यहां पर खेसं और हमने की तो दॉडबल पर बनाइब death दॉडबल k dış बना लगाया और इस तरो हम इसको कंप्प्लीट कर लेते हैं बहुती है जल्दी हम चाहएं कुछा गाल्जिश C और सुन्दर भी बहुत लगती है हमारे लड़ू पम पाल जी जब पहने गे लगता थै लिग बाखाएं पाल फेस सुन्दर भी बहुत लगें गे देखें तो इसके हमने का आउट Bir यहाँ पर बना कर तैयार कर लिए है यह देखिए यह हमने इसको connect कर दिया तो इस तरह यह cap बनकर तयार हो गए देखे पूरा background हमने इसका change कर दिया है नीचे से black color पर यह अच्छे से दिखाई नहीं दे रहा था क्योंकि इसमें इसमें black color लगाया है यह देखिए बहुत ही जादा यह प्यारा सूट है आप लोग खुद ही देख सकते हैं और जो हमने outline दी है इससे इसका look और ज्यादा अच्छा बन जाता है देखिए इस तरह से यह हमने आप इसको coat भी बोल सकते हैं jacket भी बोल सकते हैं बहुत ही प्यारी सी dress है कुल मिलाकर और यह इसकी देखिए पैंट है इसमें हमने डोरी अभी नहीं लगाई है इसमें हम डोरी लगाएंगे यहाँ पर इस तरह से आप जहाँ पर इसको set करना चाहिए set हो जाएगी और यह है इसकी cap तो यह देखिए पूरा suit हमने बना लिया है एक बार हम इसकी length नहीं दिखा पाए थे तैयार होने के बाद coat की वो आपको दिखाते हैं यह देखिए यहां से यहां तक पूरे साड़े तीन इंच है अगर इसको हम outline से पहले देखे तो यहां तक यह तीन इंच है लें आहरे पास इस dres के हमने असको चैह और साथ नंबर लड़ू Mais के लिए भी बनाएा है पिंग कलर मी वर भी बहुती प्यारी ड्रेस लगी है और यह देखिये सच में बहुती सुनदर से meltsips आ हमारे लर्डूको पाल जिसको पहनेंगे देखिए तो फ्रेंज मिलते हैं अगली नई वीडियो में राधे राधे